स्वागत है एक नए video में। आज के video में हम इंटरनल स्पेस में ड्राइंग कैसे करते हैं वो सीखने वाले हैं। मेरे कई सारे सब्सक्राइबर्स ने कमेंट करके मुझे लिखा था कि कोई ऐसा वीडियो बनाए जिसमें इंटरनल प्लानिंग कर सके, हम इंटरनल spacing का प्लानिंग कर सके, कैसे कौन सी जगह पे सही बैठेंगे, जो फर्नीचर लेआउट है और जो भी अप्लायंसेस है वो हम कैसे रखें, कैसे उसकी सही से प्लानिंग करें। पूरा घर का या पूरा फ्लैट का तो एक ही video में समझाना थोड़ा मुश्किल था, इसीलिए हमने सोचा कि चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक बेडरूम से, और वहाँ से बेडरूम से लेके मास्टर बेडरूम में जाएंगे, मास्टर बेडरूम से किचन में, किचन में से ड्राइंग रूम, लिविंग रूम, सबका एक एक करके अलग अलग video में करते हैं, तो आपको समझ में भी अच्छे से आएगा और सीखने में को भी मिलेगा। तो आज के video में हम बेडरूम का 10 बाय 11 का साइज़ है, आप देख सकते हो आपकी स्क्रीन के सामने। तो वो बेडरूम के साइज़ में हम कैसे प्लानिंग कर सकते हैं, पहले तो आपको रिक्वायरमेंट पता होनी चाहिए। अगर आपका खुद का घर है या खुद का फ्लैट है तो तो आपको पता है क्या क्या आपको चाहिए, लेकिन कोई क्लाइंट के लिए आप अगर प्लानिंग कर रहे हो तो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट्स क्या है वो आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। तो क्लाइंट रिक्वायरमेंट में पहले एक नंबर है, ये बेडरूम है तो उसमें बेड तो आएगा। सेकंड नंबर है वार्डरोब या कबाट, जो भी आप बोलते हो, वार्डरोब चाहिए। तीसरे नंबर पे है बेडरूम के साइड में एक साइड टेबल आए जहाँ कुछ एसेसरीज और कुछ बुक्स या कुछ सामान आपका पड़ा रहे और ड्रॉअर में भी कुछ सामान रहे। चार नंबर पे मैं लेता हूँ, ये छोटा सा बेडरूम है, लेकिन इसमें अगर आप चिल्ड्रन बेडरूम की तरह यूज़ करना चाहते हो तो उसमें एक स्टडी टेबल चाहिए। अगर चिल्ड्रन बेडरूम की तरह यूज़ नहीं भी करना है तो भी स्टडी टेबल आज के टाइम में हर एक को चाहिए होता है, तो एक स्टडी टेबल। तो हमारे पास एक बेडरूम इसमें अरेंज करना है, एक वार्डरोब अरेंज करना है, साइड टेबल अरेंज करना है, स्टडी टेबल अरेंज करना है, और स्टडी टेबल के सामने एक चेयर आएगी। तो इतना सामान जो है सेट करना है। और यहाँ से अगर हो सकता है तो ड्रेसिंग टेबल, ड्रेसिंग टेबल के लिए कोई ख़ास अलग से मैं जगह नहीं दूंगा, लेकिन जो वार्डरोब जहाँ पे देना है वहाँ पे ही उसके ऊपर मिरर सेट करके आगे आगे एक चेयर रख के उसमें हम सेट कर सकते हैं, क्योंकि बेडरूम साइज़ आप देख सकते हो बहुत ही स्मॉल साइज़ है, 10 बाय 11।
अभी हाल के जो अपार्टमेंट अभी बन रहे हैं उसमें जो मास्टर बेडरूम के अलावा एक बेडरूम होता है उसकी साइज़ लगभग यही होती है दस बाय ग्यारह, दस बाय दस, वो बेडरूम साइज़ आपको मिलेगी। तो उसमें आप प्लानिंग कैसे कर, करोगे वो आज देखते हैं। तो सबसे पहला एक स्केच के थ्रू हम जानते हैं कि कैसे हम उसका सेट करेंगे। अभी उसमें आपको डायरेक्शन भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि जब भी बेड का पोजीशन आता है तो किस और आपका बेड होगा, कौन सी डायरेक्शन पे आपका सिर होगा, कौन सी डायरेक्शन पे आपके पैर होंगे, वो बहुत ही मैटर करता है। यानी कि वास्तु के हिसाब से, मैं ऐसा नहीं कहता कि सभी एक एक पॉइंट आप वास्तु के हिसाब से करो, लेकिन कुछ कुछ मेन पॉइंट है, जैसे कि मेन डोर का दरवाज़ा आप सभी लोग को पता होता है, सभी लोग को पता होगा कि जैसे कि मेन डोर का मेन गेट है वो हम देखते हैं कि वो कौन सी डायरेक्शन में है। ऐसे ही जैसे बेडरूम का जब आप प्लानिंग करते हो तो उसमें बेड की जो लेंथ है विड्थ है तो वो हमारा सिर कहाँ पे रहेगा और पैर कहाँ पे रहेंगे वो डायरेक्शन हमें देखना पड़ता है, क्योंकि जो सिर है वो ये अपना जो बेडरूम है यहाँ पे ये नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ है, यहाँ पे वेस्ट है, यहाँ पे ईस्ट है। तो अपना जो जो बेड आएगा उसमें अपना सिर जो है, सिर जो है वो हम ये नॉर्थ डायरेक्शन में नहीं रख सकते, जैसे इसी सिर नॉर्थ डायरेक्शन में नहीं रख सकते। यानी इस रूम में हमें ऐसे बेड सेट करना है कि हमारा जो हेड है, जो सिर है, वो नॉर्थ डायरेक्शन में ना आए, बाकी तीनों डायरेक्शन में चल सकता है। तो एक बात आप सोच लो कि यहाँ पे हम सिर रहे ऐसा नहीं रख सकते, तो बेड की पोजीशन ऐसे हम नहीं रख सकते, ऐसे रख सकते हैं, ऐसे रख सकते हैं या ऐसे रख सकते हैं। अब इसमें ये डायरेक्शन का यूज़ मैं बेड में नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पे जगह भी छोटी है, यहाँ पे दरवाज़ा आ जाता है और साइड टेबल भी मुझे रखना है, तो इसके लिए ये जगह भी सफिशिएंट नहीं। अब बारी आई इस बाजू की, विंडो के साइड में, यहाँ विंडो के सामने बेड में रख सकता हूँ यहाँ पे इस साइड पे, पर होता क्या है कि हमारा बेडरूम की साइज़ बहुत छोटी है, तो ये जगह बीच में बेड लेने से ये जगह भी छोटी-छोटी जगह दो बाजू रह जाती है। तो इससे क्या होता है कि वो हमारी जो रूम की साइज़ है उसके मुताबिक हम रूम का यूज़ पूरे पूरा नहीं कर सकते, यानी कि थोड़ा कंजक्टेड लगता है हमको। तो मैं इसीलिए ये वॉल पे, ये वॉल पे बेड अभी सोच रहा हूँ। तो ये वॉल पे बेड हम कैसे लेंगे, यहाँ बीच में लेंगे तो यहाँ, यहाँ पे अगर बीच में लेते हैं तो यहाँ पे दरवाज़ा बिल्कुल पास में आ जाएगा। तो हम ऐसा करेंगे कि जगह भी ना हमारी बहुत रुके, और बेड की पोजीशन भी सेट हो जाए, सिर की भी पोजीशन सेट हो जाए। तो कुछ इस तरह से हम यहाँ से यहाँ तक कुछ यहाँ बेड हम ऐसे अरेंज करेंगे। यहाँ पे हमारा बेड आया, यहाँ पे छोटा सा एक साइड टेबल आया, यहाँ पे एक साइड टेबल सेट करेंगे। यहाँ आप देख सकते हो कि यहाँ पे जगह मुझे ज़्यादा मिल रही है ये पोर्शन में, तो यहाँ पे मैं एक वार्डरोब रखूँगा यहाँ से यहाँ लेके, यहाँ से यहाँ तक, पूरा तक नहीं ले जाऊँगा क्योंकि अभी दरवाजे के पास तक तक हम अगर वार्डरोब ले जाते हैं तो वो भी दरवाज़ा जब हमारा वो डोर खुलेगा तब थोड़ा कंजक्टेड लगा, रूम की साइज़ बहुत छोटी लगेगी, इसीलिए मैं यहाँ से कुछ डायमेंशन छोड़ दूंगा और फिर हमारा वार्डरोब रखूँगा। यहाँ पे मुझे स्टडी टेबल सेट करना है आगे इस जगह पे, यहाँ से कुछ यहाँ तक, यहाँ मेरा स्टडी टेबल आएगा और स्टडी टेबल के ऊपर ही यहाँ पे शोकेस, यहाँ पे बुक्स रखने के लिए मैं यहाँ पे कबाट एक ऊपर करूँगा। अभी हम ग्राउंड फ्लोर की बात कर रहे हैं तो फ्लोर में जहाँ जहाँ अरेंजमेंट होती है वो बात करेंगे और यहाँ पे हमारा चेयर आ जाएगा। तो इतनी आइटम मुझे सेट करनी थी और यहाँ पे जो जगह बची है यहाँ पे एक, यहाँ पे एक सिंगल सीट आउट रखेंगे और यहाँ पे जो वार्डरोब का लास्ट शटर होगा वहाँ पे हम मिरर लगा देंगे, तो वो ड्रेसिंग के भी काम में आएगा। तो आप देख लो यहाँ पे हमारा बेड भी आ गया, वार्डरोब भी आ गया, दरवाजे के बाजू में थोड़ी जगह भी मिल जाती है, यहाँ साइड टेबल भी सेट हो जाता है, यहाँ पे सामने स्टडी टेबल आ जाता है। स्टडी टेबल के ऊपर आप लैपटॉप रख सकते हो या कोई छोटी स्क्रीन या टीवी भी रख सकते हो, तो यहाँ बेड में से आप देख सको। यहाँ पे स्टडी टेबल के ऊपर के ऊपर आप यहाँ पे स्विच बोर्ड भी रख सकते हो। यहाँ दरवाज़ा खोलने के बाद यहाँ पे जो साइड टेबल है उसके ऊपर भी स्विच बोर्ड आएगा, यहाँ पे भी आप स्विच बोर्ड रख सकते हो। टू वे जैसे फ़ैन और लाइट की स्विच टू वे होती है वो सब यहाँ पे रख सकते हो। तो फ्रेंड्स हमने देख लिया कि कैसे हमें प्लानिंग करना है, अब औटोकेड में इम्प्लीमेंट कैसे करना है। चलो रफ स्केच तो आप आपके दिमाग में आ गया, आपने समझ लिया कि इस तरह से हम रफ स्केच जैसे बनाए वैसे हम अलाइनमेंट ऐसा हम ड्राइंग करेंगे। तो अब औटोकेड में उसको कैसे ड्रॉ करेंगे वो देखते हैं। चलो सबसे पहले रूम की साइज़ हमारी है, हमारे पास दस बाई ग्यारह है, तो जो बेड हमें रखना है वो बेड हम रख लेते हैं। उसके पहले लेयर क्रिएट कर लेते हैं, लेयर एंटर, लेयर कमांड लिया और यहाँ पे हमें आप देख सकते हो कि इतनी सारी ऑलरेडी लेयर हमने बना के रखी है हमारे प्लानिंग के लिए। एक और लेयर हम क्रिएट करेंगे, न्यू लेयर क्रिएट करेंगे और यहाँ पे हम रखेंगे उसका फर्नीचर ऐसा नेम दे देंगे। यहाँ पे जो कलर है उसका ग्रेश रखते हैं, यहाँ पे उसका ग्रेश कलर रखते हैं। तो जो ये लेयर है उसका जो लाइन वेट है वो हम पॉइंट फिफ्टीन एम एम लेते हैं। डबल क्लिक करोगे तो वो लेयर एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ से अब लेयर की प्रॉपर्टी क्लोज कर लेते हैं। तो अभी सबसे पहले हमें ड्रॉ करना है अपना बेड। तो बेड की साइज़ जो मिनिमम साइज़ है वो रखेंगे, क्योंकि बेड बेडरूम की साइज़ जिस तरह से है उसी तरह से हम बेडरूम की जो साइज़ है वो मिनिमम जाके चलेंगे। तो यहाँ से आप रेक्टेंगल क्रिएट करते हैं, एंटर। यहाँ से जैसे मैंने बताया था ये पॉइंट से हम लेंगे, यहाँ से इसका फर्स्ट पॉइंट हमने दिया और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो डायमेंशन पे क्लिक करना है और पहले जो साइज़ है बेडरूम की वो मिनिमम लेंगे। तो यहाँ पे जो विड्थ है मैं उसको जो लेंथ है उसको पाँच फीट लेता हूँ और विड्थ है उसको सिक्स फीट लेता हूँ। तो आप देख सकते हो बेडरूम की जो अलाइनमेंट है यहाँ पे बेडरूम आ गया है। देख लेते हैं हम, फाइव फीट हमें इस तरफ चाहिए था, बस सही है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ से पाँच फीट लिया है और यहाँ से हमने ये सिक्स फीट लिया है। तो यहाँ पे हमारा बेडरूम यहाँ पे अरेंजमेंट उसकी हो गई है। इसके बाजू में एक साइड टेबल मुझे चाहिए। आप देख सकते हो कि दरवाज़ा जो डोर है, डोर तीन फीट का डोर है और यहाँ से डोर से बेडरूम का थोड़ा जगह बच रहा है। यहाँ पे मुझे साइड टेबल सेट करना है। साइड टेबल की क्या साइज़ लूँगा मैं, तो मुझे पहले ये जगह देखनी चाहिए कितनी जगह हमारे पास बच रही है। दरवाज़ा जो डोर है वो खुलने के बाद अगर यहाँ से मैं लूँ तो मेरे पास जो जगह है वो टू फीट फोर इंच जितनी बच सकती है। तो ऐसा नहीं कर सकते टू फीट फोर इंच जगह बच रही है तो उतना ही साइड टेबल यहाँ पे रख दो, क्योंकि वो तो बहुत ही अनकंफर्टेबल सा होगा कि दरवाज़ा खुला तो सामने से एक आपका साइड टेबल आ गया। तो इसमें हम लेंथ जो लेंगे आर ई सी एंटर, यहाँ से एक पॉइंट लिया, फिर यहाँ पे डायमेंशन पे क्लिक किया और यहाँ पे जो साइज़ है पहली वो एक फीट टेन इंचीस एंटर, और आगे कि कहाँ तक आएगा तो वन फीट थ्री इंचीस, पंद्रह इंच ही आगे मुझे चाहिए, पंद्रह इंच भी आप डायरेक्ट डाल सकते हो। तो इस प्रकार से आपका आ गया। आप देख सकते हो कि ग्रे लाइन में आपको दिख रहा है, ग्रे लाइन में आपको दिख रहा है साइड टेबल भी यहाँ पे आ गया है। ये ग्रे लाइन इसीलिए रखी है क्योंकि बहुत ज़्यादा भी ना दिखे और बहुत कम भी ना दिखे, आपको पता चले कहाँ कहाँ कौन सा फर्नीचर आ रहा है। फिर आप उसमें टेक्स्ट लिख सकते हो अपने तरफ से या डायमेंशन भी दिखा सकते हो। अभी बारी आई वार्डरोब की। ये मुझे ग्रे बहुत कम दिख रहा है, आपको दिखाने के लिए मैं अभी उसको थोड़ा कलर चेंज करते हैं हम उसका। एल ए एंटर, यहाँ से उसका ग्रे है थोड़ा दिखाई दे अच्छा, इसीलिए थोड़ा करते हैं उसको। ओके, अभी आपको दिखाई देता होगा। तो आप देखें साइड टेबल यहाँ पे हमने रख दिया, यहाँ पे ये बेड रख दिया। अभी यहाँ पे ये वॉल पे मुझे वार्डरोब रखना है, तो वार्डरोब के लिए भी मैं R E C R E C enter. अब ये ब्लू लाइन जो है वो बीम की लाइन है, जो ब्लू लाइन है वो बीम आता है, वो अपना टेन फीट हाइट है अगर रूम की, तो टेन फीट से नीचे एक फीट का अगर बीम है तो नौ फीट तक ये बीम आएगा। तो यहाँ से तो नीचे हमें वार्डरोब लेना है तो हम यही वॉल के पॉइंट से ही लेंगे क्योंकि बीम तो हमारा ऊपर आने वाला है। यहाँ से पॉइंट लिया, फिर इसमें डायमेंशन हमने डाले, लेंथ डालनी है तो लेंथ हम डालेंगे उसकी one feet ten inches enter, और विड्थ डालेंगे सिक्स फीट सेवन इंचेस, और यहाँ पे हम उसको प्लेस कर देंगे। तो आप देख सकते हो ये मैं डायमेंशन है अभी वो बाहर ले जाता हूँ। तो आप देख सकते हो हमने वार्डरोब यहाँ पे डाल दिया, बेडरूम यहाँ पे बेड डाल दिया, यहाँ पे साइड टेबल कर दिया। अब बारी आती है हमारे स्टडी टेबल की। स्टडी टेबल यहाँ पे हमने कुछ स्केच बनाया था तो वहाँ पे स्टडी टेबल बनाएंगे। स्टडी टेबल के लिए फिर से आर ई सी एंटर, यहाँ से एक पॉइंट यहाँ से लेंगे, फिर यहाँ से नीचे डायमेंशन लेंगे। वो हमें जो लेंथ जो चाहिए वो लेंथ हमें चाहिए स्टडी टेबल की, वो चाहिए जो बेडरूम की साइज़ है, ये बेड की साइज़ है उसके लाइन में ही चाहिए, यानी फाइव फीट चाहिए। तो फाइव फीट एंटर, और कितना बाहर आना चाहिए तो वो बाहर आना चाहिए हमारा स्टडी टेबल जो है वो one feet eight inches, one feet.
यानी बीस इंच जितना बाहर आना चाहिए। तो इस प्रकार से यहाँ पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्टडी टेबल हमने रख दिया। अभी यहाँ पे चेयर आप रख सकते हो। चेयर के लिए मैं अभी एक सर्कल बनाता हूँ, टी आर एंटर, इस तरह से। तो यहाँ पे चेयर आ गई हमारी। तो यहाँ पे भी सफिशिएंट जगह है, आप देख सकते हो कि अभी जो हमारा स्टडी टेबल है, स्टडी टेबल से बेड से हमारी तीन फीट चार इंच जगह है, तो सफिशिएंट जगह है चेयर को मूव होने में, चेयर को मूव कराने में सही जगह है। और अभी देख सकते हो आप कि हमारा पूरा बेडरूम हमने यहाँ पे सेट कर लिया है। अगर आप साइड डायमेंशन दिखाना चाहो तो डायमेंशन की इंटर डायमेंशन की लेयर है उसको ऑन कर दो और सभी डायमेंशन आप इस प्रकार से दिखा सकते हो। ये फाइव फीट, यहाँ से वन फीट एट इंच, यहाँ जगह कितनी बचती है हमारी बेड से, तीन फीट चार इंच बचती है। ये माप हमने दिखा दिया है। ये दोनों को सिलेक्ट करके हम डायमेंशन उसका लेयर चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे साइड टेबल भी आप देख सकते हो, साइड टेबल यहाँ से सिलेक्ट किया हमने और यहाँ से ये माप वन फीट टेन इंचीस और यहाँ से वन फीट थ्री इंचीस। यहाँ से कितनी जगह छूटी है वो भी बताना है हमें, तो यहाँ से क्लिक करके यहाँ दीवार तक इस तरह से वन फीट फाइव इंचीस। जो वार्डरोब हमारा आया वो सिक्स फीट सेवन इंचीस और यहाँ से वन फीट टेन इंचीस। अभी आप सोच रहे होगे यहाँ पे कॉलम है, तो कॉलम ने हमने तो यहाँ से ही माप लिया फाइव फीट का जो लिया स्टडी टेबल के लिए, लेकिन यहाँ पे जो कॉलम है वो हम यहाँ स्टडी टेबल में यहाँ से ऐसे, क्योंकि यहाँ अगर यहाँ से ये कॉलम से माप लेने जाते थे तो ये जगह कम पड़ रही थी, तो यहाँ पे स्टडी टेबल थोड़ा कम मिलेगा वो चलेगा, लेकिन यहाँ हमें पूरी विड्थ उसकी है जो यूज़ करने को मिल रही है, तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी आप टेक्स्ट अगर लिखना चाहो तो टेक्स्ट भी लिख सकते हो। टेक्स्ट के लिए यहाँ से टेक्स्ट एक्टिवेट कर लो और यहाँ पे आप single line text, single line text point fix करो। हाइट उसकी हम थ्री इंचेस लेते हैं, एंटर, रोटेशन ज़ीरो, ओके।
यहाँ पे हम बेड लिख सकते हैं और यहाँ पे नीचे अगर साइज़ बतानी हो तो साइज़ भी बता सकते हो, five feet by six feet. अभी साइज़ हम बताए यहाँ पे बताते हैं, तो अगर आपको डायमेंशन नहीं निकालना, नहीं रखना तो नहीं भी रख सकते हो। डायमेंशन हम निकाल देते हैं क्योंकि फिर जगह बहुत कम दिखेगी हमको। ये बेडरूम हमारा आ गया फाइव बाई सिक्स का। ये आ गया अपना साइड टेबल। तो फिर से एक काम ये भी कर सकते हैं हम, ये पूरा यहाँ से लेके सी ओ एंटर कॉपी, यहाँ से बेस पॉइंट पिक करके यहाँ पे हम कुछ रख सकते हैं और यहाँ से उसकी टेक्स्ट बदल देते हैं। साइड टेबल, यहाँ पे फॉन्ट की हाइट है थोड़ा कम कर लेते हैं क्योंकि बाहर जा रहा है। साइड टेबल की जो लेंथ विड्थ थी वो यहाँ पे हम डाल देते हैं। साइड टेबल की लेंथ विड्थ थी one feet ten inches by one feet three inches, one feet ten inches by one feet three inches. यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि ये साइज़ थोड़ी बड़ी है तो उसको हम उस यहाँ से छोटा कर लेंगे। सिलेक्ट करना है, प्रॉपर्टी में जाना है, यहाँ से 1.5 इंचेस एंटर। ये आ गया अपना साइड टेबल। यहाँ पे आप वार्डरोब लिख सकते हो, सी ओ एंटर कॉपी करके एक यहाँ पे हमें चाहिए, एक यहाँ पे हमें चाहिए। Six feet seven inches by one feet ten inches.
दोनों की हाइट थोड़ी कम कर लेते हैं यहाँ से टू इंचेस एंटर, बस अभी आ रहा है अंदर। अब ये डायमेंशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ पे हमारा आ गया स्टडी टेबल। स्टडी टेबल उसकी जो पाँच फीट लेंथ है और one feet eight inch width है। अभी डायमेंशन नहीं चाहिए तो आप निकाल सकते हो इस तरह से। लेयर एंटर, यहाँ पे अभी हम जो फर्नीचर वाला है उसका कलर थोड़ा चेंज करते हैं, ब्लैक रखते हैं तो आपको दिखाई देगा। ओके, अभी आप देख सकते हो कि इस प्रकार से हमने अरेंजमेंट की है। यहाँ पे हमारा बेड आ गया, यहाँ पे हमारा स्टडी टेबल आ गया, यहाँ पे वार्डरोब आ गया और यहाँ पे साइड टेबल आ गया। अब क्या करना है, अब आप ब्लॉक उठाकर भी रख सकते हो। तो जैसे ही आप सभी पोजीशन फाइनल कर लेते हो अपने रेक्टेंगल के थ्रू सभी जो जगह है वो फाइनलाइज कर कर दो, तब आप ब्लॉक इंसर्ट करवा सकते हो। मैंने कई ड्राइंग में देखा है कि कई लोग क्या करते हैं कि प्लानिंग तो कर लेते हैं, पर जब फर्नीचर अरेंजमेंट की बात आती है तब ब्लॉक को इंसर्ट करवा लेते हैं। जबकि इसमें क्या होता है, ब्लॉक को स्केल करा के कोई भी डायमेंशन पे स्केल करके उसको रख देते हैं। उसमें दिक्कत क्या होती है कि 10 बाय 10 के बेडरूम में वो 4 बाय 4 का बेड दिखा देते हैं, सामने वार्डरोब दिखा देते हैं, एक बाजू साइड टेबल दिखा देते हैं, यानी स्केल का कोई पता भी नहीं। तो जब एक्चुअली में जब वर्क करने जाते हैं तो बहुत दिक्कत आती है कॉन्ट्रैक्टर्स को। तो as a engineer, as a interior, आप जब भी डिज़ाइन करो तो पहले ब्लॉक डिफाइन करो, कहाँ जगह पर कितनी जगह चाहिए, वो जगह के मुताबिक फिर ब्लॉक इंसर्ट करो। जैसे हमने यहाँ पे एक बेड बेड का ब्लॉक इंसर्ट करवाया है, तो इस तरह से आप जगह एक बार फाइनल कर दो, फिर ब्लॉक इंसर्ट करवा सकते हो। यहाँ पे भी आप स्टडी टेबल का ऊपर का जो व्यू है उसको भी ब्लॉक में इंसर्ट करवा के स्केल करा सकते हो। यहाँ पे वार्डरोब का जो ऊपर का प्लान में जैसे दिखता चाहिए वैसे ब्लॉक आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इंसर्ट ये स्केल करा के करवा सकते हो। लेकिन इंटरनल प्लानिंग इस तरह होती है कि कहाँ कौन सी जगह पर क्या फर्नीचर कौन सा आएगा और कितना उसका मिनिमम डायमेंशन हमें चाहिए, वो दिमाग में रखना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो आपको? ये वीडियो में क्या और भी चेंजेस आने चाहिए, क्या आपको नहीं पता चला, क्या आप और जानना चाहते हो, ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। सब्सक्राइब कर दे अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो, लाइक कर देना अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो। Thank you so much, take care, bye bye.